हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Pariksha Plan में। तो कैसे हैं आप लोग? I hope अच्छे होंगे। और जैसा कि आप लोगों को पता है कि ईवीएस के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन मैं सॉल्व करवा रही हूँ। तो ये जो पेपर है ये 21 जनवरी 2024 वाला पेपर है जो अभी हुआ था। अभी जो जनवरी में पेपर हुआ था वही पेपर है ये। इसमें जो भी ईवीएस के क्वेश्चन हैं उनको सॉल्व करेंगे। तो ऑफलाइन वाले जितने भी पेपर थे, ये लास्ट ऑफलाइन वाला पेपर है। सभी पेपर मैंने सॉल्व करवा दिए हैं। 2011 से 2024 तक जितने भी ऑफलाइन पेपर हुए थे उनको मैंने सॉल्व करवा दिया है। ऑनलाइन पेपर मैं तभी सॉल्व करवाऊंगी जब आप कमेंट में बताएंगे कि आप ऑनलाइन वाले पेपर पढ़ना चाहते हैं, तो ही मैं ऑनलाइन वाले पेपर सॉल्व कराऊंगी। तो यदि आप ऑनलाइन वाले पेपर भी पढ़ना चाहते हैं तो आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा। इसके अलावा वीडियो देखने के बाद आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा, और यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज के वीडियो को। पहला प्रश्न है, which one of the following regarding johar is correct, choose the correct option. जोहड़ से संबंधित निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन सही है? सही उत्तर चुनें। पहला विकल्प है, यह समुदाय आधारित वर्षा जल संचयन प्रणाली है। दूसरा है, यह पानी से अशुद्धियों को फिल्टर करता है। तीसरा है, यह आसपास के कुओं में जमीन का पानी इकट्ठा करता है। और चौथा है, यह नदियों से पानी इकट्ठा करता है। तो जोहड़ से संबंधित जो कथन सही है वह है, यह समुदाय आधारित वर्षा जल संचयन प्रणाली है। पहला विकल्प इसमें सही है। इसमें क्या होता है, मानसून के मौसम के दौरान वर्षा जल एकत्र करने और संग्रहित करने के लिए इसे डिजाइन किया जाता है, जो समुदाय के लिए एक स्थानीय और टिकाऊ जल स्रोत प्रदान करता है। पहला विकल्प इसमें सही है। इसमें जो जल होता है, जोहड़ स्वयं भूजल को पंप नहीं करता है, बल्कि यह वर्षा जल संचयन पर निर्भर होता है, यानी कि इसमें कोई पंप नहीं लगे होते, वर्षा का जल ही इसमें एकत्रित किया जाता है। पहला विकल्प इसमें सही है। अगला प्रश्न है, डॉक्टर मरीजों में मलेरिया की पहचान के लिए खून की जांच कराने के लिए निर्देशित करते हैं। खून की जांच से पहला विकल्प है, उसमें उपस्थित हीमोग्लोबिन का पता चलता है। दूसरा है, उसमें उपस्थित लौह तत्व की मात्रा का पता चलेगा। तीसरा है, उसमें मादा मच्छर के अंडों की उपस्थिति का पता चलेगा। और चौथा है, उसमें उपस्थित जीवाणुओं का पता चलेगा। तो इस प्रश्न के लिए चौथा विकल्प सही है, उसमें उपस्थित जीवाणुओं का पता चलेगा।
मलेरिया मच्छर के काटने से फैलता है। चौथा विकल्प इसमें सही है। ये जो प्रश्न है सभी प्रीवियस ईयर के प्रश्नों को घुमा फिराकर ही पूछा गया है, इसीलिए मैंने सारे प्रीवियस ईयर के ऑफलाइन वाले पेपर सॉल्व करवा दिए हैं। अगला प्रश्न है, मधुमक्खियों के छत्तों के बारे में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। पहला है, मधुमक्खियां शहद के छत्तों में रहती हैं। दूसरा विकल्प है, पहला विकल्प है मधुमक्खियां शहद के छत्तों में रहती हैं, हर छत्ते में एक रानी मक्खी होती है जो अंडे देती है। दूसरा है, छत्ते में कुछ नर मक्खी भी होती हैं जो छत्ते के लिए श्रमिक के रूप में विशेष कार्य करती हैं। तीसरा है, छत्ते में अधिकांश मादा मक्खियां श्रमिक मक्खियां होती हैं जो दिन भर छत्ते को बनाने और बच्चों को पालने का कार्य करती हैं। और चौथा है, श्रमिक मक्खी शहद के लिए रस की खोज के लिए लीची के फूलों के चारों ओर चक्कर लगाते हैं। तो इसमें जो सही है वह बताना है। तो पहला इसमें सही है, मधुमक्खियां शहद के छत्तों में रहती हैं, हर छत्ते में एक रानी मक्खी होती है जो अंडे देती है, सही है। छत्ते में कुछ नर मक्खी भी होती हैं जो छत्ते के लिए श्रमिक के रूप में विशेष कार्य करती हैं, गलत है। छत्ते में कुछ नर मधुमक्खियां होती हैं जो कोई विशेष कार्य नहीं करती हैं, दूसरा इसमें गलत है। छत्ते में अधिकांश मादा मक्खियां श्रमिक मक्खियां होती हैं जो दिन भर छत्ते को बनाने और बच्चों को पालने का कार्य करती हैं। तो छत्ते में श्रमिक मधुमक्खियां तो होती हैं, लेकिन दिन भर छत्ते बनाने का कार्य वो नहीं करती। छत्ते बनाने का कार्य श्रमिक मधुमक्खियां ही करती हैं, लेकिन इसके अलावा वे फूलों से रस एकत्र करती हैं, शहद भी बनाती हैं, इसीलिए सी भी गलत है। श्रमिक मक्खी शहद के लिए रस की खोज के लिए लीची के फूलों के चारों ओर चक्कर लगाते हैं, ये सही है। ए और डी इसमें सही है, यानी कि चौथा विकल्प इसमें सही है। तो मधुमक्खियों के बारे में कुछ महत्वपूर्ण तथ्य हैं जिनको आपको याद रखना है कि मधुमक्खियों के छत्ते में तीन प्रकार की मधुमक्खियां होती हैं, रानी मधुमक्खी, श्रमिक मधुमक्खी और नर मधुमक्खी। रानी मधुमक्खी अंडे देती हैं, श्रमिक मधुमक्खी बच्चे पालने का कार्य, शहद बनाने का कार्य, फूलों से रस एकत्र करने का कार्य, छत्ता बनाने का कार्य, ये सभी करती हैं। कुछ नर मधुमक्खियां भी होती हैं जो कोई विशेष कार्य नहीं करती हैं। लीची के फूल मधुमक्खियों को आकर्षित करते हैं और मधुमक्खी पालने का सबसे अच्छा समय अक्टूबर से दिसंबर के बीच होता है, क्योंकि ये समय मधुमक्खियों के अंडे देने का समय होता है। और ये प्रश्न भी पूछा जा चुका है, तो ये सब बातें आप लोगों को याद रखनी है।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथन ए तथा कथन बी को ध्यान से पढ़ें तथा सही विकल्प का चुनाव करें। कथन ए में लिखा है, लगभग 4700 वर्ष पूर्व सिंधु तथा इसकी सहायक नदियों के किनारे कुछ आरंभिक नगर फले फूले। कथन बी में लिखा है, नगर तत, गंगा तथा इसकी सहायक नदियों के किनारे नगरों का विकास लगभग 1500 वर्ष पूर्व हुआ। अब इसमें से बताना है कौन से कथन सही है। तो इसमें पहला कथन तो सही है लेकिन बी गलत है। बी में लिखा है कि गंगा तथा इसकी सहायक नदियों के किनारे नगरों का विकास लगभग 1500 वर्ष पूर्व हुआ। तो 1500 वर्ष से भी अधिक वर्ष पूर्व हुआ था नगरों का विकास, इसीलिए बी गलत है। ए इसमें सही है, ए सही किंतु बी गलत, यानी कि तीसरा विकल्प इसमें सही है। अगला प्रश्न है, पोचमपल्ली खूबसूरत डिजाइन की चमकदार रंगों की साड़ियों और विशेष प्रकार की बुनाई जिसे भी पोचमपल्ली ही कहते हैं के लिए विख्यात है, जिला है या निम्नलिखित में से किसका भाग है? ये प्रश्न पहले भी पूछा जा चुका है और दो बार, दो से अधिक बार ये प्रश्न पूछा जा चुका है और 2024 यानी अभी जो पेपर हुआ था उसमें भी ये प्रश्न पूछा गया है। पहला विकल्प है तमिलनाडु, दूसरा विकल्प है कर्नाटक, तीसरा विकल्प है महाराष्ट्र और चौथा विकल्प है तेलंगाना। तो पोचमपल्ली जो है अब तेलंगाना का भाग है, चौथा विकल्प इसमें सही है। तो यहाँ पर पोचमपल्ली की खूबसूरत डिजाइन की चमकदार रंगों की साड़ियाँ और विशेष प्रकार की बुनाई जिसे भी पोचमपल्ली ही कहते हैं के लिए विख्यात जिला है और ये तमिलनाडु राज्य में है। चौथा विकल्प इसमें सही है। अगला प्रश्न है, हरियाणा के सीमांतवर्ती राज्य हैं। पहला विकल्प है हिमाचल प्रदेश, राजस्थान, उत्तर प्रदेश। दूसरा है उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, मध्य प्रदेश। तीसरा है हिमाचल प्रदेश, पंजाब, बिहार और चौथा है बिहार, पंजाब, उत्तर प्रदेश। तो हरियाणा के सीमांतवर्ती राज्य हैं हिमाचल प्रदेश, राजस्थान, उत्तर प्रदेश। पहला विकल्प इसमें सही है। अगला प्रश्न है, कथन ए और आर को ध्यान से पढ़ें और निम्नलिखित प्रश्नों का उत्तर दें। कथन ए में लिखा है, रेशम का कीड़ा अपनी मादा को उसकी गंध से कई किलोमीटर दूर से ही पहचान लेता है। आर में लिखा है, कुछ मादा कीड़े फेरीमोनस छोड़ते हैं जिसके गंध को नर कीड़े पहचान लेते हैं। तो इसमें ए और आर दोनों ही सही हैं और आर ए की सही व्याख्या भी करता है। पहला विकल्प इसमें सही है। रेशम का कीड़ा अपनी मादा को कई किलोमीटर दूर से ही पहचान लेता है उसकी गंध से, और कुछ मादा कीड़े फेरीमोनस छोड़ते हैं जिसके गंध को नर कीड़े पहचान लेते हैं।
अगला प्रश्न है, दिए गए कथनों को ध्यानपूर्वक पढ़ें एवं सही विकल्प चुनें। कथन ए में लिखा है, जाइलम जल और खनिजों को जड़ों से पौधे के बाकी हिस्सों तक पहुंचाता है। कथन बी में लिखा है, फ्लोएम भोजन को पत्तियों से पौधे के विभिन्न भागों में स्थानांतरित करता है। तो इसमें कथन ए भी सही है, कथन बी भी सही है, दोनों ही सही हैं। जाइलम जो होता है जल और खनिजों को जड़ों से पौधे के बाकी हिस्सों तक पहुंचाता है। जाइलम पौधों में एक प्रकार का संवहनी ऊतक है जो जड़ों से पौधे के अन्य भागों तक जल और खनिजों के ऊपर की ओर परिवहन के लिए जिम्मेदार होता है। कथन ए भी सही है। और फ्लोएम भोजन को पत्तियों से विभिन्न भागों तक स्थानांतरित करता है, ये भी सही है। दोनों ही सही है, पहला विकल्प इसमें सही है। अगला प्रश्न है, रवि ने एक गिलास में जल लिया, उसमें उसने एक साबुत नींबू डाल दिया, फिर वह उस गिलास में बहुत सारा नमक डालता है, आधा चम्मच एक बार में। कुछ समय पश्चात उसने पाया कि पहला विकल्प है नींबू जल में डूब गया, दूसरा है नींबू जल में तैरने लगा, तीसरा है नींबू जल में दो भागों में टूट गया और चौथा है नींबू गिलास के बीचों बीच। तो नींबू साधारण पानी में डूब जाता है, लेकिन जब उस पानी में नमक मिला दिया जाता है तो पानी का घनत्व बढ़ जाता है, इसलिए नींबू जल में तैरने लगता है। दूसरा विकल्प इसमें सही है। वही प्रश्न है, बस पूछने का तरीका अलग है। यदि पिछले वीडियो आपने देखे होंगे तो आपको समझ में आ गया होगा कि वही प्रश्न पूछे जाते हैं। अगला प्रश्न है, अल-बिरूनी के बारे में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही नहीं है? सही उत्तर चुनें। पहला लिखा है, अल-बिरूनी जहां से आए थे उसे आजकल उज्बेकिस्तान कहते हैं। हजार से भी ज़्यादा साल पहले वे भारत आए थे। उसने भारत के उस समय के तालाबों के बारे में कुछ भी नहीं लिखा। उसने अपने लेखों में भारत में तालाब बनाने की तकनीक की प्रशंसा की। तो अल-बिरूनी के बारे में जो गलत है वह बताना है। अल-बिरूनी जहाँ से आए थे उसे आजकल उज्बेकिस्तान कहते हैं, ये सही है। हजार से भी ज़्यादा साल पहले वे भारत आए थे, ये भी सही है। उसने अपने लेखों में भारत में तालाब बनाने की तकनीक की प्रशंसा की है, ये भी सही है। लेकिन ये लिखा है कि उसने भारत के उस समय के तालाबों के बारे में कुछ नहीं लिखा, ये गलत है, क्योंकि चौथे विकल्प में तो लिखा ही है कि तालाब बनाने की तकनीक की प्रशंसा की थी, तो तीसरा इसमें गलत हो जाएगा, गलत ही पूछा गया है। तीसरा विकल्प इस प्रश्न का उत्तर है।
अगला प्रश्न है, नीचे दिए गए कथनों ए और बी पर विचार कीजिए। तो ये जो प्रश्न है 2023 वाला जो पेपर हुआ था 20 अगस्त में, उसमें भी पूछा गया था। उसमें सिर्फ ये पूछा गया था कि असम में एक प्रकार के चावल की किस्म होती है जो पकने पर कैसे हो जाते हैं, चिपचिपे हो जाते हैं, तो वह बोरा चावल होते हैं। अब उन्हीं से, उसी चावल से संबंधित प्रश्न पूछा गया है, बस पूछने का तरीका थोड़ा अलग है। कथन ए में लिखा है बोरा असम में उपयोग की जाने वाली धान का एक सामान्य प्रकार है। कथन बी में लिखा है धान की खेती चिकनी मिट्टी में अच्छी होती है एवं इस फसल को प्रचुर मात्रा में पानी चाहिए। निम्नलिखित में से सही चुनिए, जो सही है वह बताना है। तो दोनों ही इसमें सही लिखे हैं। असम में चावल की एक प्रकार की किस्म होती है जिसे बोरा चावल कहते हैं। ये चावल पकने के बाद चिपचिपे हो जाते हैं, पहला भी सही है। और धान की खेती के लिए चिकनी मिट्टी अच्छी होती है और प्रचुर मात्रा में जल की आवश्यकता भी होती है। ए और बी दोनों ही सही हैं, पहला विकल्प इसमें सही है। अगला प्रश्न है, उस वस्तु का द्रव्यमान ज्ञात कीजिए जिसका घनत्व 12 ग्राम प्रति मिलीलीटर है तथा आयतन 3 मिलीलीटर है। द्रव्यमान बताना है। द्रव्यमान क्या होता है? द्रव्यमान बराबर घनत्व गुणा आयतन। घनत्व भी दिया गया है और आयतन भी दिया गया है, दोनों का गुणा कर देंगे, कितना आ जाएगा? बारह तिया छत्तीस यानी छत्तीस ग्राम। सिंपल सा प्रश्न पूछा जाता है, इसका तरीका सीख लीजिएगा, पहले भी इस प्रकार का प्रश्न पूछा जा चुका है। अगला प्रश्न है, घड़सीसर से संबंधित निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक कथन सही है? सही उत्तर चुनें। लिखा है जैसलमेर के राजा घड़सी ने इसे बनाया था। यह लगभग 650 साल पहले बनाया गया था। यह 9 तालाबों से जुड़ा हुआ था। यह तालाब आज भी प्रयोग में है। तो घड़सीसर जो है 650 वर्ष पूर्व जैसलमेर के राजा घड़सी ने प्रजा के सहयोग से बनवाया था। झील के चारों ओर घाट हैं जिनमें पानी तक जाने के लिए सीढ़ियां हैं, सजे हुए बरामदे, बड़े हॉल, कमरे और बहुत कुछ है। लोग यहाँ त्योहार मनाने तथा संगीत और नृत्य के कार्यक्रमों के लिए आते हैं। इस झील का निर्माण वर्षा जल संचयन के लिए किया गया था। इसे इस तरह से बनाया गया था कि जब झील भर जाती थी तो अतिरिक्त पानी निचले स्तर पर दूसरी झील में चला गया, चला जाता था। तो इस प्रकार से इसे बनाया गया था। तो इसमें लिखा है इसे जैसलमेर के राजा घड़सी ने बनाया था, सही है। यह लगभग 650 वर्ष पहले, ये भी सही है। यह 9 तालाबों से जुड़ा हुआ था, यानी 9 झीलें इसमें जुड़ी हुई थी, तालाब या झीलें, तो ये भी सही है। लेकिन यह आज भी प्रयोग में है, ये गलत है और गलत ही पूछा गया है। चौथा विकल्प इस प्रश्न का उत्तर है। ये आज भी प्रयोग में नहीं है, चौथा विकल्प इस प्रश्न का उत्तर होगा।
अगला प्रश्न है, दिए गए कथनों को ध्यानपूर्वक पढ़ें और सही विकल्प का चयन करें। अभी कथन ए में लिखा है, हम अधिक ऊंचाई की तुलना में समुद्र तल पर आसानी से खाना पका सकते हैं। कारण में लिखा है, अधिक ऊंचाई पर पानी का क्वथनांक बढ़ जाता है। तो पहले में लिखा है, अभिकथन में लिखा है, हम अधिक ऊंचाई की तुलना में समुद्र तल पर आसानी से खाना पका सकते हैं, सही है। और दूसरे में लिखा है, अधिक ऊंचाई पर पानी का क्वथनांक बढ़ जाता है। तो अधिक ऊंचाई पर पानी का क्वथनांक बढ़ता नहीं है बल्कि कम हो जाता है, इसलिए कारण इसमें गलत लिखा हुआ है। ए सही लेकिन आर गलत, यानी ए सत्य लेकिन आर असत्य, तीसरा विकल्प इसमें सही है। तो ऑफलाइन वाले पेपर आज समाप्त होते हैं। जितने भी ऑफलाइन पेपर हुए थे 2011 से और 24 तक, मैंने सभी को एक एक करके उसमें जो भी EVS के क्वेश्चन थे मैंने सॉल्व करवा दिया। अब ऑनलाइन वाले पेपर मैं तभी सॉल्व करवाऊंगी जब आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में कहेंगे कि आप ऑनलाइन वाले पेपर भी सॉल्व करवाइए, तभी मैं ऑनलाइन वाले पेपर सॉल्व करवाऊंगी। तो इस वीडियो के किसी भी प्रश्न में आपको डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा, और यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर कीजिए और वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।